एरफोर्स एक्स एंड एरफोर्स वाई एरफोर्स एक्स वाई के लिए परिक्षाइप पर ऑनलाइन टेस्टीज लाँच कर दी गई है आप जाके परचेस कर सकते हो चैनल का कोड है इंडियन वी 40 ये यूज़ करना आपको 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा आप वहाँ पर डिफेंस लेटर सारे आपको ऑनलाइन टेस्टी मिल जाएगे तो आप जाके परचेस कर सकते हो चैनल का कोड यूज़ करना आपको 40% डिस्काउंट मिल जाएगा तो परिक्षाइप की लिंक और कोड मैं आपको डिस्क्रिप्सन पर दे रहा हूँ बेस्ट ऑनलाइन टेस्टी जाएगे परचेस कर सकते हैं तो आज से हमें स्टार्ट कर रहे है एरफोर्स वाई गुरूप के लिए रागा तो उससे पहले हम जान लेते हैं कि रागा का जो ओफिशल से लिए साकर है क्या क्या है हमें पढ़ना है कैसे पढ़ना है है ना हम मैं आपको रागा से कोई भी वीडियो देता रहूं आप देखते रहोगे ब्रोसे पहर लेकिन आपके जो माइड में कब वो है ना इन इन चेप्टर से कोईशन आते है और इन इन चेप्टर से हमें तयार है कुछ ये चेप्टर से जो हमें नहीं तयार है जो तब है तो वो भी आप तयार कर लोगे है ना तो एक क्लैरICIA आ जाती है तो हम आज किस कम एक आपकर चाने करा Backyardा कर दो है तो गाइस यहर आपके Air Force Y Group का Official Raga का सलेवेस तो Raga में सबसे पहले Reasoning जो की Verbal and Normal पूछी जाती है ना और इसके अलावा Mathematics पूछी जाती है तो Mathematics में काफी Confusion होती ही कौन-कौन से Chapter से Question आएंगे तो सारे Chapter साथ हम आपको बताएंगे इसके लावा अगर बात करें GK and Current Affair की तो GK में कौन-कौन से Topics पूछे जाते हैं तो वो भी हम Clear Discuss करेंगे इसके बाद देखिए एक Model Paper भी है वो भी मैं आपको डिसकस करूँगा तो वीडियो हो सकता बड़ी हो जाए लेकिन काफी यूसफूल है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना और Share कर देना अगर आप किसी भी Study Group में है तो पहली चीज जो है वो है Reasoning तो Reasoning जो होती हो आपकी Verbal and Non-Verbal Non-Verbal and Verbal दोनों पूछी जाती है सबसे पहला टॉपिक यहाँ पर आपको दिख रहोगा मैं जूम करके दिखाता हूँ पहला टॉपिक है यहाँ पर Numerical Series जिसे आप हिंदी पर जानते होगे अंकिक स्रंखला है ना पहला चेप्टर है Numerical Series जिसकी एक वीडियो भी मैंने बना दिया है बस मैंने अभी चैनल पर नहीं डाली क्योंकि मैं सोचा पहले आपको स्लेवस बता देता हूँ उसके बाद डालूँगा तो अगर आप इस वीडियो को अपलोडिंग टाइम की कुछ दिन बात देख रहे हो इससे मैं आपको पूरी वीडियो दूँगा और अच्छे से सारे कुछन किलियर करूँगा ठीक है इससे आते हैं इसके बाद दूसरा चैप्टर है डिस्टेंस एंड डायरेक्शन सेंस टेस्ट तो ये भी एक चैप्टर है और इससे भी कुछन आते हैं यहाँ पिर जितने भी चैप्टर लिखे हैं लगबग सभी से कुछन आते हैं Mathematical Operations इससे भी कुछन आते हैं चौता जो चैप्टर है वो है Number Rankin and Time Sequence Test तो इससे भी कुछन आते हैं चैप्टर नबर 5 है Assign Artificial Values to the Mathematical Digit इससे भी कुछन आते हैं ुसकेबाद च्छटमें नमबर हें बात करें जो, च्छटमागा चैपटर यहां पर है रिजनिक है वह एंसर्टिंग जो इंसर्ट पर्स इंसर्टाषि करत करें क्रेक्ट मेर्टिकल साइं इसकेख से क़ सस्थ माय इंसर्ट करना यह भी एक चैपटर है सारी important है, सभी से लगबा question आ जाते है इसके बाद question number, sorry, chapter number 10 है mutual relation problem, mutual relation problem इसके बाद 11 number chapter है tallest youngest relation है, वो उसे बड़ा है, चोटा है वगएरा वगएरा तो इस type के question भी आते हैं तो ये भी काफी important chapter है, tallest youngest और relation इसके बाद dictionary word पूछे जाते हैं आप question देखते होगे, सद्धवरतनी पैचानी है सद्धवरतनी पैचानी है, तो वो इसी type से question आते हैं dictionary words से, इसके बाद analogy से question आते है non-verbal reasoning भी पूछे जाती है काफी सारे question आते है non-verbal reasoning से तो वह आपको कराऊँगा, number coding से question आते है एक question आपका number coding से भी आता है number puzzle से भी question आते है तो ये 16 chapter हमें discuss करने है कुल मिलाक के अगले 20 दिन में 20 से 25 दिन में 16 chapter discuss करने है support करोगे, 15 दिन में करवा सकता हूँ 15 दिन ये 16 chapter है, तो minimum 16 दिन तो लगेगा मुझे दिखेगा कि हाँ आप लोग पढ़ रहे हो आप लोग देख रहे हो, तो मैं जल्दी जल्दी वीडियोस दूँगा नहीं दिखेगा कि व्यूस का हमारे simple सी बात है, थोड़ा time लेके वीडियोस दूँगा लेकिन complete एक महीने में आपके 16 chapter ये complete होंगे साथ ही अगर mathematics की बात करें तो देखो, mathematics में जो आपको पढ़ने है ratio and proportion, है ना काफी easy level की आती है, mathematics काफी tough level की नहीं आती है ये सारे आपको देखो, average chapter हो गए आउसत है ना, तो आउसत आप पढ़ सकते हो LCM और SCF, LASA और MASA, है ना, ये भी आपको पढ़ना है profit and loss से question आते हैं, तो ये भी आपको clear करना है time, distance and speed, ये भी आपको clear करना है ये chapter आपको जरूर clear करने होंगे time, distance and speed, profit and loss and average इन से question पका आते हैं, तो ये सारे chapter आपको परसेंटेज से question आते हैं तो यह भी आपको clear करना होगा इसके बाद simplification of numbers यह chapter है fraction आपको बिनने आनी चाहिए है ना इसके बाद और दिखाते है area of triangle square and rectangle है ना area triangle की square की rectangle की area किसी ना किसी कोई भी question सब पूछा जा सकता है जिसमें आपको area निकालना हो सकता है तो वो भी आपको तयार रखना है surface area and volume of cuboids cylinder cone and spare यह chapter आपको तयार करना है probability काफी tough chapter होता है सबसे ज़्यादा tough chapter अगर माना जाए तो यही है probability probability आपको तयार करना पड़ेगा एक question दो question आ जाते हैं तो एक question आ सकता है लेकिन वो आप छोड़ दोगे question आएकर definitely आप छोड़ दोगे क्योंकि probability काफी tough होती है आपने इंटर में पढ़ी होगी तो आपने आपको कुछ इंटर में कुछ student ऐसे होंगे जिनको probability समझ आई होगी बाकि सबी छोड़ देते हैं simple trigonometry simple trigonometry भी पूछी जाती है देखो जो trigonometry simple पूछी जाती है ज्यादा tough नहीं पूछी जाती है तो कुल मिला के math जो होता math का level काफी हलका होता है चलो आप बात करते है general knowledge की तो जो आपका general knowledge है and current affair है ना तो देखो general knowledge में general science general science से question आते हैं एक question एक से ज़्यादा नहीं आता साथ एक question आपका general science का मिलेगा हो सकता है दो बाकी मैं minimum एक है ना तो एक question के लिए मैं आपको 300 question दे रहा हूँ 300 question आप पढ़ लो उसी के अंदर से एक दो जितनी भी आने उसी के अंदर से आगए description पर link है top 300 questions मैंने आपको करायते है Navy और Air Force के लिए top 300 general science question तो description भी मैं आपको link दे दूँगा जाके उस सारी वीडियोस देखो या फिर उपर आई बटन पर देखना आपको पूरी playlist मिल जाएगी 15 वीडियोस की तो जाके वो देख लेना इसके बाद बात आती है civics की civics question आता है geography तो civics और geography मैं आपको पढ़ा दूगा ठीक है एक दिन में मैं 100-100 questions इससे दे दूँगा 100 इससे दे दूँगा 100 इससे दे दूँगा ठीक है इसके बाद आता है current event देखो current fair में current events जो भी current events होते हैं उनसे question पूछे जाता है सारे हम current events जो भी हैं मैं आपको करवा दूँगा इसका पाद हिस्ट्री से भी मैं आपको 100 या 150 कुश्चन आपको दे दूँगा बेसिक कंप्यूटर ऑपरेशन देखो कंप्यूटर साइन से भी कुश्चन पूछे जाते हैं चैनल पर आपको मिल जाएंगे लेकिन अगर फिर मैं आपको 100 कुश्चन करवा दूँगा तो यह कुल मिला कि आपके रागा का यह स्लेवे से पूरा थर्टी कुश्चन का है ना तो इतना अप अगर तयार कर लोगे तो सब कुश आपको पता चल गया होगा कि कौन कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं नहीं पता चला है इस पीडियाफ की जितने भी टॉपिक्स हैं सारे आप लेकलो सारे कौपी में आप लेकलो और देखो आपको कौन कौन से टॉपिक्स नहीं आते जो आते हैं उनको पर दिखा रहा हूं कि टाइप से कुछ पेपर बनता है तीस नंबर का पहला कुश्चन है बेरी-बेरी कमी से कमी से बेरी-बेरी रोग किसकी कमी से होता है भारत का राश्टपती को यहां पर देखो आंसर क्या दिए हुआ सरसी दिया हुआ है प्रतिबा पार्टिल जोकी गलत है काफी पुराना कुश्चन है उस हिसाब से सही है बोकम की तीवरता ना पी जाती है सब्सक्राइब करता है एक तो हम आपको करवा देंगे चैनल के आपको काफी सारे मिल जाएंगे कंप्यूटर साइन्स से कुश्चन आता है तो यह कुश्चन ने यहां पर दिया हुआ है है ना देखो करेंट अफेर से 2010 का कुश्चन है 2010 कॉमन वेल्थ खेलों का आजजन कहां किया जाना तै हुआ हुआ है तो almost यह मालो कि 2009 का यह पेपर होगा तो almost 10 साल पहले का यह पेप टेंगे हुआए लेकिन ऐसा नहीं कि कुश्चन पूछ के नहीं जाते है इसी टाइप के कुश्चन आते हैं यह देगो पलस कषट यह है और मालिस कषट ही एए आप बॉमनों यह एक question दे होगी यह देख एक question दी है तो इसको आपको solve करना है तो इसी type question पहले आते दे और इसी type question अभी आदे बसी यह लेविल थोड़ा हाई हो गया है ना तो लगबख सेट यही है आप बोलो कमेंड बॉक्स में तो यह पूरा सेट मैं आपको अच्छे से करवा सकता हूं काफी गलतिया होगी इसमें तो वह मैं करेट करके आपको सही करके मैं यह पूरा सेट करवा दूँगा दस साल का पहले का है तो क्या हुआ कई न कई काफी important question इसमें लिखे हुए मैंने क्योंकि already पूरा सेट जो है वो पढ़ा है तो यह तो टोटल तीस question यहाँ पे हैं तो इसी तरीके का आपका model paper होता है तो पूरा syllabus मैंने आपको रागा का बता दिया एक model paper भी दिखा दिया तो समझ गए हो गया कि आपका किस type का paper आता है अब इसके बाद से हम start करें videos देना आपको एक series start कर दी है मैंने जिसकी जिसमें हम जीके के जो evergreen question जो हमेशा पूछे जाते है और force में वो discuss करेंगी ठीक है और current affair मैं आपको करवा दोंगा history geography सब मैं आपको करवा दोंगा उसी स्रीज में सारे question वैसे हो जाएंगे अलग से नहीं करवाना पड़ेगा बाकि यह start कर रहे हैं से reasoning और reasoning का पहला topic नुमेरिकल स्रीज है ना याद रखना पहला topic है नुमेरिकल स्रीज और इसके questions आपको चैनल पर थोड़ी दिर बाद मिल जाएंगे यह वीडियो कर आप कुछ दिन बात देख रहेंगे तो उपर आई बटन पर या फिनीच डिस्क्रिप्सन पर चेकरना आपको मिल और अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मिलते नेक्श वीडियो में टिक केर बाबाए तैयारी करो और परिक्षा एप में जो टेस्ट दिये हैं उनको लगाओ उनको सॉल करो मान लेते हैं वहाँ से पेपर कम फसेगा चलो मान लेते हैं वहाँ से 40% पेपर फसे केवल ठीक है यार पेपर 40% फसे वह मेंटर नहीं करता है आप यह देखो कि आपको इतने कम पैसे में मोबाइल पे ऑनलाइन टेस्ट करने को मिल ले है ना जो कि अभी तक कोई भी कंपनी पॉशबल नहीं करवा रही थी फोन पे नहीं हो रहा था में लैप्टॉप या पीस कर पाऊगे तो जाके परचेस कर लो और तीज दिन है अभी भी तो जाके डेली एक लागा है ना मिलते हैं इस वीडियो टेक कियर बाए